मूंगफली को 15 से 20 फुट तक दूर फेंकेगा। NVT groundnut multicrop thresher ultra model की बात करें तो इसके अंदर मूंगफली निकल जाएगी, चना निकल जाएगा, मूंग उड़द निकल जाएगा, सोयाबीन निकल जाएगा, गेहूं निकल जाएगा और ये मटर वगैरह निकल जाएगा।
जी। हाँ। जी। जी। हाँ। जी। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। दोस्तों आज मैं हूं हरियाणा में और हरियाणा में स्थित है एलनाबाद। एलनाबाद में आज हम आ पहुंचे हैं और कंपनी जो होने वाली है किसान भाइयों के लिए वो NVT कंपनी है और हमारे किसान भाइयों के लिए तरह तरह के थ्रेशर बनाती है और भी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट जो है NVT कंपनी तैयार कर रही है। आज 24 के अंदर में, सन 2024 के अंदर में मूंगफली multicrop ultra model thresher launch किया है, उसके बारे में इस video में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। भारत में पहली बार ये थ्रेसर सर NVT कंपनी के ऑनर सर लेकर के आए हैं, तो पहले इनका एक छोटा सा परिचय जानेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार सर, आपका NVT में पहुंचने पे बहुत बहुत धन्यवाद और किसान साथियों का भी बहुत बहुत धन्यवाद जो इतना NVT को सहयोग दे रहे हैं।
जी।
और किसी किसान ने ठीक लिखा है, खेती करना इतना आसान नहीं है।
जी।
अगर खेती करना इतना आसान होता तो आज हिंदुस्तान का हर एक नागरिक किसान होता।
बिल्कुल।
तो उस किसान की सेवा में NVT आपकी सेवा में हाजिर है। NVT groundnut multicrop thresher ultra model इसके बारे में एक बार फिर रिमाइंड कर दूं, groundnut multi NVT groundnut multicrop thresher ultra model.
जी। जी।
और groundnut multicrop thresher ultra model की बात करें तो किसानों की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए कि groundnut multi-crop के अंदर जैसे थ्रेसर लगता है वैसे इसका चलना वाइब्रेट करेगा।
हम्म। हम्म।
जैसे ऐसे ट्रैक्टर लगेगा तो ऐसे इसका चलना हिलेगा, मशीन बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगी, चाहे किसान पानी का गिलास इसके ऊपर रख ले।
जी।
और अगर इसकी डोली की बात करें तो सेंटर के अंदर डोली और काफी बड़ी इस डोली के अंदर लगाया गया है और चालने की लंबाई भी ज्यादा है।
हम्म।
और वैसे इसका रूटर उसी साइड में घूमता है जिस साइड में घूमना चाहिए, जैसे डबल फैन डबल व्हील का घूमता है।
जी।
और इस थ्रेसर को मिट्टी के लिए अलग सिस्टम, इसमें मिट्टी जो नीचे झर के अलग से निकले, ये मिट्टी वाला सिस्टम इसके अंदर लगाया गया है।
मिट्टी निकालने निकलने के लिए अलग से सिस्टम बना दिया है इसमें।
हाँ, दो जगह से मिट्टी निकलेगी, एक तो नीचे डोली में जो बर्म के माध्यम से बाहर चली जाएगी, दूसरा जो चलने में मिट्टी आती है वो भी मिट्टी इसमें अलग से निकलेगी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। अच्छा सर, जो इसमें मूंगफली डालते हैं इसके अंदर में, जो उसका साथ में जब दाना अलग करता है, भूसा भी बनाती है कि विदाउट
जी नहीं ये groundnut multicrop ultra model NVT groundnut multicrop ultra model की बात करें तो बहुत अच्छा भूसा इसके अंदर बनता है और ये भूसा बनाने वाला स्पेशल ये थ्रेसर है groundnut multicrop NVT groundnut multicrop ultra model.
जी।
इसमें भूसा जो पीछे चला जाएगा और जो मूंगफली सेंटर में से किसान इसके अंदर डालेगा और इसका पंखा इसके जो आगे लगा हुआ है और एक ये पंखा लगा हुआ है, ये मूंगफली को 15 से 20 फुट तक दूर फेंकेगा।
हम्म। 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 जी। आ, सर जैसे आप कह रहे हैं multi क्रॉप थ्रेसर, तो इसमें मूंगफली के अलावा और कौन कौन सी फसलें निकालेगा फिर?
देखो NVT groundnut multicrop thresher ultra model की बात करें तो इसके अंदर मूंगफली निकल जाएगी, चना निकल जाएगा, मूंग उड़द निकल जाएगा, सोयाबीन निकल जाएगा, गेहूं निकल जाएगा और ये मटर वगैरह निकल जाएगा।
जी। हाँ। जी। जी। हाँ। जी। बिल्कुल।
ये तमाम तरह की फसलें ड्रम, जाल और जाली चेंज करके किसान NVT groundnut multicrop thresher ultra model से निकाल लेगा।
सर मिनिमम कितने एचपी के ट्रैक्टर पे ये मशीन ऑपरेट हो जाएगी और आउटपुट क्या करके देने वाली है?
देखो आठ अगर मूंगफली की बात करें या चना की बात करें तो या अन्य मटर वगैरह की बात करें तो आठ क्विंटल से लेकर के पंद्रह क्विंटल तक इसमें जो है अनाज निकलने की इसकी कैपेसिटी है।
हम्म। जी।
और जैसे मूंग मोड़ थोड़ा इसके अंदर वो कम निकलेगा, गेहूं भी थोड़ा कम निकलेगा इसके अंदर, क्योंकि ये गेहूं स्पेशल नहीं है ये थ्रेशर।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, गेहूं इसमें कम निकले। सर जैसे अगर इसके गियर बॉक्स की बात करें, यहाँ पे जो गियर बॉक्स लगा हुआ है वो किस टाइप का लगाया गया है हमारे फार्मर्स को ये बताइए थोड़ा।
हाँ हम्म हम्म। देखो अगर इसके गियर बॉक्स की बात करें तो गियर बॉक्स में इसमें जो है तीन फंक्शन दिए हुए हैं।
हम्म। जी।
एक शापट पीछे रूटर को घुमाएगी अलग से, दूसरी जो शापट पंखे को घुमाएगी और तीसरी जो शापट चलने को हिलाएगी।
हम्म। हम्म। जी।
तीनों अलग अलग इसके फंक्शन दिए गए हैं।
हम्म।
ट्रैक्टर और गियर बक्सा इसके सेंटर में होने की वजह से ट्रैक्टर पे लोड बिल्कुल ना के बराबर पड़ता है।
हम्म।
अगर ये मान के चलें तो घंटे में कम से कम एक लीटर डीजल अन्य थ्रेशरों से ये कम खाएगा।
अच्छा जी सर, जैसे इसकी चैन वगैरह देख पा रहे हैं, जो यहाँ पे चैन वगैरह लगी है वो किस क्वालिटी की, किस टाइप की लगी है? बेल्ट वगैरह जो लगी है वो किस टाइप की लगी है?
देखो जो है जिम्पेक्स की बेल्ट लगी हुई है, सनी की चैन लगी हुई है।
जी। हम्म।
और दूसरा ये अगर इसकी बात करें जैसे एलिवेटर का काम ये करेगी, क्योंकि अगर इसको एलिवेटर लगाएंगे तो साइड में 18 इंची ये थ्रेशर चौड़ा हो जाएगा।
अच्छा, ये एलिवेटर का काम करेगी। बिल्कुल।
लेकिन ये हमने जो मूंगफली जिसने नीचे गिरानी है ये पाइप को हटा देगा, 15 से 20 फुट जो मूंगफली चली जाएगी।
हम्म।
और दूसरी अगर बात करें तो ये जैसे ही मूंगफली इसमें गिरेगी उधर से पंखा फूंक मारेगा और सीधी मूंगफली ट्राली के अंदर जाएगी,
मतलब वहां से पंखा हवा मारेगा और डायरेक्ट ये ट्रॉली के अंदर में जाएगी।
ट्राली के अंदर जाएगी। ये पूरा सिस्टम NVT YouTube channel के माध्यम से किसानों को दिखाया गया है।
जी जैसे सर अगर हम टायर देख पा रहे हैं, टायर की क्या क्वालिटी दी गई है इसमें?
देखो टायर की अगर बात करें तो इसमें जेके कंपनी के टायर लगे हुए हैं, एक्सल काफ़ी चौड़ा है, पलटा खाने का और का तो मैटर नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
किसान इस video को देख करके ही पूरा का पूरा इसमें groundnut multicrop NVT groundnut multicrop ultra model में देख लेगा।
हम्म।
और अगर इसके दूसरे मॉडल की बात करें groundnut multicrop बैक टोकरी, ये पिछले साल मॉडल लॉन्च किया था, इसकी पीछे टोकरी लगी हुई है और पीछे ही इसका गेयर बक्सा लगा हुआ है, दोनों साइडों में डबल व्हील लगे हुए हैं, लेकिन इसका चलना ऐसे हलता है जैसे NVT Ultra model का आगे पीछे हलता है, लेकिन इसका चलना जो साइड में हिलता है, साइड जो इसके एलिवेटर भी इसके लगा हुआ है और पंखे के राउंड इसी के भी अलग हैं और बहुत ही बढ़िया ये मॉडल किसानों की सेवा में हाजिर, किसानों ने चलता हुआ ये देखा है मॉडल।
जी। हम्म। साइड में हिलता है। हम्म। हम्म हम्म। सर जी
और इसके भी साइड में जो है बहुत ही अच्छा मॉडल NVT YouTube channel के माध्यम से किसान इसको देख सकता है।
जी आ, सर सर एक चीज़ इसमें पूछना चाहेंगे, इन दोनों में अंतर क्या है?
और ये हो गया बैक टोकरी के अंदर। देखो इन दोनों में बात करें NVT groundnut multicrop ultra model और NVT multicrop thresher back tokri की अगर दोनों की बात करें तो उसका जो चलना है, इसका जो चलना है जो बैक टोकरी का, इसमें इस साइड में हिलता है, उसका Ultra Model का वो आगे पीछे हिलता है जैसा हिलना चाहिए।
जी। हम्म हम्म। साइड में चलता है और उसका सीधे में। कितने एचपी के ट्रैक्टर पे ये ऑपरेट होती है सर ये वाली?
कम से कम 35 एचपी का ट्रैक्टर अति आवश्यक है इसके अंदर।
आउटपुट सर क्या देती है?
अगर आउटपुट की बात करें तो 8 क्विंटल से लेके 15 क्विंटल घंटे में इसके अंदर माल निकलता है।
आठ क्विंटल से लेकर के पंद्रह क्विंटल।
15 क्विंटल मूंगफली और चना और मटर तो और भी ज़्यादा निकल जाता है इसके अंदर।
जी।
मूंग उड़द थोड़ा कम निकलता है, वो अपनी क्रॉप के हिसाब से निकलता है। और इसकी अगर दूसरी जैसे आपने बताया कि अगर इसके अंतर की बात करें तो ये जो थ्रेशर है इतने बढ़िया गजब के जो दोनों मॉडल हैं जिसका कोई अंदाजा ही नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
और चलते हैं अब तीसरे मॉडल में जो किसानों की सेवा में लगातार हाजिर है, डबल फैन डबल व्हील के अंदर groundnut multicrop thresher double fan double wheel.
बिल्कुल।
इसके हजारों वीडियो और तकरीबन 2013 से किसानों की सेवा में है। लेकिन इसके अंदर जो अब अलग से बदलाव किया गया है उसमें सबसे बड़ा बदलाव यह है कि किसानों को सेंटर वाला बैरिंग टूटने की शिकायत थी, लेकिन 2023-24 के अंदर जितने भी प्रोडक्ट NVT के बने हैं वो समस्या बिल्कुल ना के बराबर और है ही नहीं उसके अंदर।
जी। हम्म। उसको खत्म कर दिया।
अगर किसान को किसी वजह की दिक्कत आती है, एक साल के अंदर हिंदुस्तान के किसी भी कोने में थ्रेसर चलता होगा, किसान को फ्री सर्विस प्रोवाइड करवाई जाएगी।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर। कितने एचपी के ट्रैक्टर पे ये मशीन ऑपरेट होती है?
NVT के जितने भी प्रोडक्ट हैं किसान उनको 35 एचपी से चला सकता है।
हम्म। आ, सर आउटपुट क्या देती है अगर घंटे की बात करें तो मशीन क्या आउटपुट?
अगर आउटपुट की बात करें तो 8 क्विंटल से लेकर के 15 क्विंटल तक अनाज NVT के जितने भी प्रोडक्ट हैं उसमें निकलता है।
अच्छा सर, हम आपकी जो अभी मशीनें देख रहे हैं जो सन 2024 में लॉन्च करी हैं या फिर बदलाव किए हैं उसमें, हमें ये लाइट और इंडिकेटर इसमें देखने को मिल रहा है।
जी। देखो, किसानों की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए और आज जो नई जनरेशन है वो पैसों की अहमियत नहीं समझती, वो ये समझते कि मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा और बहुत बढ़िया होना चाहिए।
जी। जी। जी।
आपने देखा होगा कि 4 लाख का ट्रैक्टर लेकर के उसमें 2 लाख ऊपर और लगा देता है किसान, चाहे उसके ऊपर छतरी की हुड छतरी की बात करें या उसके अंदर जो म्यूजिक सिस्टम आजकल देखने को मिलता है जब हम देखते हैं, अगर उसकी बात करें तो वो पहले जैसी बात नहीं रही किसानों के अंदर।
बिल्कुल सर।
किसान भी अपनी पूरे हिंदुस्तान के अंदर पहचान बनाए हुए है और इसलिए किसान की डिमांड को मद्देनजर रखते हुए जितने भी थ्रेसर हैं उनको मॉडिफाई किया गया है।
जी। जी, इसके अंदर जो भूसा निकलता है सर पीछे की तरफ से यहाँ से निकलता है, यहाँ यहाँ से भूसा निकलता है।
हाँ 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 हाँ, भूसा यहाँ से निकलता है इसके अंदर। अगर भूसे की बात करें तो बहुत लंबा भूसा चला जाता है इसके अंदर, वो कोई दिक्कत नहीं इसमें।
जी, और इसकी कुछ खासियत सर?
अगर इसके खासियत की बात करें तो इसमें जो अलग मॉडल से एक गियर बक्सा इसके अंदर लगाया गया है, double fan double wheel gear box के भी अंदर है और इसमें अलग अलग भी मॉडल हैं, जैसे double fan double wheel reverse gear वाला हो गया, ये जो सामने देख रहे हैं, इसमें एक दूसरा डबल फैन डबल व्हील के अंदर है और तीसरा जो मॉडल है डबल व्हील सिंगल फैन के अंदर है, चौथा जो मॉडल है सिंगल फैन और सिंगल व्हील के अंदर भी है।
हम्म। जी। हम्म।
ये तमाम तरह के मॉडल NVT के पास उपलब्ध हैं।
जी।
और इसके बाद आपको सर एक और मॉडल पर लेके चलते हैं।
जी। जी।
ये हो गया ग्राउंडनट निकालने के मॉडल और ग्राउंडनट यानी मूंगफली के बीज निकालने का थ्रेशर NVT के पास हाजिर है।
जी। हम्म।
वो किसानों की सेवा में पिछले साल से किसानों की सेवा कर रहा है।
सर सर इसी बिल्कुल इसीलिए तो सर NVT जो है वो किसानों की पहली पसंद बन चुकी है, क्योंकि आ, हर प्रोडक्ट NVT के अंदर में अवेलेबल है सर, मिल जाते हैं किसानों को और सर्विस सबसे बेस्ट है और पूरे भारत में आपके डीलर भी उपलब्ध हैं, हर डीलर के पास ये मशीन आपकी मिल जाती है।
ग्राउंडनट पीनट थ्रेशर। जी
अच्छा सर एक क्वेश्चन है, जैसे अभी आपने बोला Ultra Model लॉन्च किया है, पीछे जैसे हमारे दिख पा रहा है, तो इस Ultra Model, ये Ultra Model कब तक डीलर्स के पास पहुंचेगा या कब तक किसान ले सकते हैं, कैसे मिल जाएगा किसानों को?
जी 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 जी। देखो, ऑनलाइन बुकिंग करवा के आज ही किसान ले सकता है।
हम्म।
बाकी 10 मई तक हिंदुस्तान में NVT के जितने भी डीलर हैं सभी डीलरों के पास groundnut multicrop NVT groundnut multicrop ultra model मिल जाएगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जैसे सर अगला मॉडल देख पा रहे हैं, जैसे आप इसका नाम कुछ जी।
ये पीनट थ्रेशर, मूंगफली के बीज निकालने का थ्रेशर, और इसमें क्या है कि किसानों को बीज की आवश्यकता पड़ती है और बीज निकालने का ये पीनट थ्रेशर किसानों की सेवा में हाजिर है।
मतलब जी। जैसे सर मूंगफली साफ होके उस थ्रेसर से निकलती है, उसका बीज और जो उसके ऊपर छिलका होता है वो अलग करने की मशीन है ये।
हाँ, ये छिलका अलग करने का ये पीनट थ्रेशर है। ये
तो, तो सर इससे अच्छा बिजनेस अगर जो कोई व्यापारी है अगर इससे बिजनेस करना चाहते हैं तो बिजनेस के पर्पज से बहुत अच्छा है ये।
देखो काफ़ी डिमांड है ये तो अब प्लांट जो लगे हुए हैं बीज निकालने वाले, उनकी भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही है।
जी। हाँ। हाँ।
और बिजनेस का एक, किसानों के अलावा बिजनेस का एक बहुत बड़ा पर्पज है ये वाला पीनट थ्रेशर।
जी। हम्म। इसका जैसे सर ये हॉपर देख पा रहे हैं, यहाँ पे क्या क्या होता है, कैसे होता है?
ये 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 पूरा इसका जो है ना, इसका जो इसको कह देते हैं, इसका जो ढोल है, ड्रम है इसका, ये ऐसे ऐसे पूरा वाइब्रेट करता है।
हम्म। जी।
वाइब्रेट इसके अंदर करता है, जो कचरा होता है वो इसका ऊपर उठ जाता है, जो बीज अलग हो गए एकदम मूंगफली को क्लीन कर देता है उसको बीज को, जिसका कोई अंदाजा नहीं है।
हम्म।
ये हमारे YouTube channel के माध्यम से देख सकते हैं।
एक चीज और जानना चाहते हैं, जैसे थ्रेशर हमारे किसान भाइयों ने देखा, इन थ्रेशर में रख रखाव क्या रखना चाहिए किसानों को ताकि जो है कोई समस्या ना आए चलने में, क्योंकि किसान क्या होता है उसे जानकारी नहीं होती, तो मोस्टली क्या रख रखाव रखने चाहिए?
हाँ। देखो, इसकी सेटिंग के बारे में हमारे YouTube channel पर लिंक दिए हुए हैं, किसानों वो लिंक के माध्यम से इसकी सेटिंग बना सकता है।
हम्म। जी।
रख रखाव की अगर सेफ्टी की बात करें तो ढीले कपड़े वगैरह पहनकर ना चलें।
हम्म।
हालांकि हर जगह से हमने कवर वगैरह लगाया हुआ है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
कई बार क्या है कि किसान कवर को खोल देता है, किसानों से हम विनम्र निवेदन करते हैं कि वो कवर को ना खोलें।
हम्म।
अगर इसके नट बोल्ट टाइट करने के लिए अगर कवर हटा भी दिया तो उसको वो दोबारा लगाने की कृपा करें ताकि किसी वजह का नुकसान ना हो सके।
खोलते हैं। हम्म।
चौबीस घंटे में कुछ ऐसे बैरिंग है यहाँ पर 24 घंटे में ग्रीस करना अति आवश्यक है। और बाकी जो किसान अच्छी तरह से इसका रख रखाव नेट वोल्ट वगैरह इसके चेक करें ताकि किसान को किसी वजह की कोई दिक्कत ना आए।
आ, सर मेरा एक क्वेश्चन है, वैसे पूछना नहीं चाहिए फिर बार पूछ रहा हूँ, ये आ, सर्विस के लेकर अगर बात करें तो NVT सर्विस कैसी देती है?
देखो किसान भाई अच्छी तरह से जानते हैं, अगर NVT प्रोडक्ट की सर्विस की बात करें तो 24 घंटे के अंदर अंदर हिंदुस्तान के किसी भी कोने में NVT का थ्रेसर चलता होगा, 24 घंटे के अंदर अंदर किसानों को सर्विस प्रोवाइड करवाई जाएगी।
जी। जी। सर आ, अपने जितने मॉडल हैं पुराने वाले उस पर तो सब्सिडी अप्रूव्ड है, जो Ultra Model आया है अभी इस पे सब्सिडी अप्रूव्ड हुई या नहीं हुई सर अभी तक?
जी। पिछले साल से हमने टेस्टिंग के लिए भेज दिया थ्रेसर को, हमें पूरी उम्मीद है कि दो तीन महीनों के अंदर इसमें सब्सिडी हो जाएगी और जब तक सीजन आएगा सब्सिडी अप्रूव्ड Ultra Model भी होगा।
हम्म। हम्म। जी आ, सर मेरा एक क्वेश्चन ये है कि जैसे आ, हमारे किसान भाइयों को आप जो है फाइनेंस की सुविधा देते हैं, तो क्या फाइनेंस मिल जाएगा हमारे किसान भाइयों को अलग अलग क्षेत्र से हैं?
जी। अगर फाइनेंस की बात करें, NVT का कोई भी प्रोडक्ट है, आप अपने नज़दीकी डीलर में, कुछ बैंकों में हमारा टाई अप है, किसान जाकर के 50% तक लोन इसमें ले सकता है।
हम्म। जी बिल्कुल। इन थ्रेशर की जानकारी दी वो काफ़ी अच्छी रही। और जो आप इनोवेशन करते हैं, आप किसान हैं और किसानों के लिए बहुत अच्छा कर रहे हैं।
हम्म।
और सबसे पहले तो अब मैंने जानकारी ले ली, हमारे किसान भाइयों ने ले ली, Ultra Model लॉन्च किए हैं 24 के अंदर में, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई है सर जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
एक बार फिर किसानों को ये बता देता हूँ, NVT groundnut multicrop ultra model एक लाजवाब मॉडल किसानों की सेवा में हाजिर है।
जी।
बिल्कुल ट्रैक्टर पे लोड कम पड़ने वाला और माल की कैपेसिटी अन्य जितने भी थ्रेसर हैं उससे ज़्यादा निकालने की कैपेसिटी है, ये हम दावे से कहते हैं। Ground NVT groundnut multicrop thresher ultra model, groundnut NVT groundnut multicrop thresher groundnut NVT groundnut multicrop thresher NVT groundnut multicrop thresher thresher मतलब thresher मतलब NVT, thresher मतलब thresher मतलब थ्रेसर मतलब NVT groundnut multicrop thresher NVT groundnut multicrop thresher model.
ultra model मतलब Ultra model मतलब ultra model, Ultra model, ultra NVT ultra model, NVT, NVT, ultra model, ultra model. Sir आपने जो जानकारी दी काफी अच्छी और काफी बेहतरीन रही, इसके लिए मेरी तरफ से, मेरे व्यूअर्स की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो किसान भाइयों इस video को यहीं पे समाप्त करते हैं। video अच्छी लगी तो video को शेयर करिए, दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मशीन को घर बैठे बुक करवा सकते हैं, अन्यथा आप डीलर के पास जा करके इन मशीन को परचेज कर सकते हैं। पूरे भारत में डीलर अवेलेबल हैं। किसान भाइयों मिलते हैं फिर से इसी तरह की यूनिक और नई video के साथ NVT कंपनी से। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय जवान जय किसान।
जय किसान।